हेलो एवरीवन, सो भी हम विजन आयस का मंतली करें नौवेंबर मंत का इन विच वी अल्रेडी हैव कवर्ड सम टॉपिक्स लाइक पॉलिटी एन गवर्नेंस, इंटरनेशनल रिलेशनसिप, एकोनॉमी यह सब हम कंप्लीट कर चुके है, अब हम देखने वाल है इनवार्मेंट इसके पहले हम यह स्टार्ट करें, छोटा सा एनौसमेंट है कि अब न्यू प्रिलिम्स बैच स्टार्ट हो गया है जिसमें कि पॉलिटी, जॉग्रफी, एकोनॉमी, यह सब कुछ आपको पढ़ाया जाएगा वित वेरी मिनिमम्म प्राइस ओफाइवंग्रेट, इसलिए क्योंकि इंफ्राइस्ट्रॉक्चर कॉष्ट लगता है content writing, content team को भी पैसा देना पड़ता है जहां से में ले रहा हूं so all those things are there, so that's why यहां पेक minimum charges हम ले रहा है लेकि इसमें सबसे अच्छी चीज यह है कि within 3 months यह सब कुछ complete हो जाएगा 31st March तक आपका quality, geography, economy, history, सब कुछ complete हो चुका होगा demo lectures भी already playlist में है, तो वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है तो यह आप, मैं कहूँगा कि आप join कर ले, कि 3000 में जो है आपका complete सब कुछ यहां पर आ जाएगा as total 3,300 होता है, वा 300 और off हो जाएगे और साथ में, मतलब zoom call भी हो जाएगा कि we can interact कि किस तरीक से तयारी चल रही है, क्या सही जा रहा है, क्या गलत जा रहा है और कैसे हमें और आगे करना है तो आपको mentorship इसमें मिल जाएगा जहां लागों लगते हैं, आप आप सुची इतने कम टाइम में आपको सब कुछ यहां पर तयारी हो जाएगी, including seasat सबसे बड़ी बात है, seasat भी 50% होता है, तो वो भी यहां पर complete हो जाएगा, ठीक है? चलिए, आगे चलते हैं इन्वार्मेंट में जो अभी पहला topic है, महीं से अभी start करेंगे तो यह article क्या चीज के related है, यह air pollution in urban areas, तो देखिए UPSC, Delhi और pollution यह तीन चीज जो है, like heavily connected, अब क्या हो रहा है कि Delhi, Mumbai, Kolkata यह जो तीन major cities है, इंडिया की, जो mega cities है were among the world's 10 most polluted cities अब बताये, world के 10 most polluted city में जो 3 हमारे बड़े cities है, वह है क्या आते है यह बहुत बड़ा major concern हो गया है, अब जैसे इसमें Delhi सबसे ज्यादा worst है, especially थंड के मौसम में थंड के मौसम में क्या होता है, बहुत बुरी हालत हो जाती है ऐसा क्यों हो रहा है, तो यहां पर बताये है cold, denser winds have lower speed अब क्या होता है, कि जब हवा थंडी है, ठीक है यह माली जब हर ग्राउंड लेवल है, हवा थंडी है, पार्टिक्ल से शान्थ पढ़े होए रहते है ज़्यादा movement होता नहीं है, air में और हवा जो होती है, भारी होती है, आप समझे, यहां से कोई dust आ रहा है, वो यही पहा के रुख जाए अगर यहां पे air की speed ज़्यादा होती है, जिसे अब देखते हैं, गर्मी में cyclone आता है, जो मिंदी में माटिया वगरा होता है तो उससे क्या होगा कि यहां पे pollution जो भी है, pollutants जो भी है, यह भी move कर जाएंगे आगे और वैसे में क्या होगा यहां पे, low pressure area बनेगा, उपर high pressure होगा, गर्मी की बेबात कर रहा हो और वो फिर नीचे ऐसे आएगा, और यहां का जो यह air है, यह ऐसे circuit करेगा, upside में जो pollutants से उपर चले जाएंगे, जिसके कारण क्या होगा नीचे के area में, जो air pollution हो कम हो जाएगा बट अभी यहां पे क्या हो रहा है कि pressure भी हाई रहता है, speed भी कम होती है, यहीं पे सारे pollutants जादा जमते चले जाते है जिसके कारण बहुत severe pollution, like 20 to 50, 20 to 40 times तक जो WHO ने recommend किया हुआ है, World Health Organization उसको भी breach कर देता है और जो कि बहुत जादा ही बुरा है, if you have asthma और any kind of hurt alignment, लेकिन जो अभी fit जो इनसान है उनके लिए भी आपर यह बहुत जादा ही ट्रबलसम है, आपकी life expectancy कम हो रही है, आपकी quality of life है वो कम हो रही है, तो यह जो चीज है यह बहुत जादा problem create कर रही है, तो इसलिए इस पर article इतना बड़ा है पर दिया हुआ है अब मेन क्या क्या reason है, अब उस पर बात कर लेते हैं, burning of fossil fuel जो fossil fuels जो burn हो रहे हैं, चाए coal है, oil है, gasoline है कोई भी चीज, जो electricity की generation के लिए मालीज़ हो रहा है तो उसे कारण क्या होगा, pollution होगा, definitely air pollution बहुत ज्यादा और इसी पर जो government जो है यहां की जो आप government है, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, क्योंकि उन्हें पता है कि air pollution से ज्यादा जरूरी क्या है, वोट लेना इसलिए उन्हें 200 उन्हें पर बिजली फ्रीक होई है ठीक है, अब अगर यह जो पूरी की पूरी electricity है, अगर वो सोलर से होती है कोई दिक्र नहीं थी, बट आप coal, oil, आप gasoline यह सब के थूरू electricity generate कर रहे है और क्या कर रहे है उसको free कर दे रहे है अब इस पर आपका क्या कहना है, आप comment section नहीं पता सकते हैं but yes, definitely that you can say in your UPSA interview also कि यहां पर जो है गौर्वर्मेंट की यह भाद बड़ी गलती है यहां पर क्रिटिसाइस करना है, वहां पर क्रिटिसाइस करना है बस आपको यह होना चाहिए, अपर फैक्ट से वो प्रॉपर होने चाहिए इसके बाद देखे, इसके बाद देखे, इसके बाद देखे, इसके निकलता है PM 2.5, 10, NO2, SO2, CO are the key pollutants that emits from industry तो industry से यह निकलता है यह चीज़ आप यहां पर आद रख सकते हैं इस तरीके से कभी MCQ भी दे सकता है कि these are the particulate matters which are emitted from the industries like PM 2.5, 10, NO2, SO2, CO तो yes, इसमें से कोई भी आ गया तो correct हो again open burning of garbage waste open air garbage burning releases toxins such as black carbon, soot and carcinogens यह सब क्या होता है जो black carbon सवगेरा होता है जब कुछ भी प्रॉपर्ली बर्ण नहीं होता है तो सब जो carbon निकलते हो black carbon होते है suit, carcinogens, cancer सवगेरा हो जाए तो इस तरीके की जो चीज़े होती है वो सब यहां पर burning of garbage से निकलती है तो garbage को proper dump करना है क्या करना है वो बहुत ज़्यादा important हो जाता है municipality को इस पर बहुत ज़्यादा देना चाहिए इसके बाद देखा जाता construction and emolition आप देख रहे होंगे कि वहां पर cement में यह मिलाया जा रहा है sand, sand और इस सब तो cement वगेरे भी क्या होता है हलका हलका वह भी atmosphere में चला जाता है ठीक है हलका light होता वह भी atmosphere में चले आता है उसे के और और pollution वड़ता है indoor pollution अब room के अंदर मान लीजी आभी आपका एक घर है यहां पर आप जो यहां रह रह रहे होंगे तो अच्छे से feel कर लेंगे कि आप गलियां बहुत चोटी चोटी है ventilation proper है नहीं अब जो ventilation proper नहीं होगा तो बाहर भी जो हवा निकलनी चाहिए थी बस अब एक ही gate है खिड़की वगेर है नहीं तो यह से निकल रहा है तो अंदर जो pollutants है वह भी जो बाहर नहीं निकल पाता है ठीक है वह भी जो है इधर ढूंदते रस्ता नहीं निकल पाता है इसकी कारेंट क्या होता है अगें वही है अपका एर पॉलिशन जो है वह बढ़ जाए रहा इंडोर में inadequate ventilation वह यहां पर जो uneven temperature and humidity level can cause indoor air pollution ठीक है सम agriculture practice like stubble burning अब क्या होता है कि यहां पर माली जी रवी क्या खरीफ कोई भी है ठीक है रवी खरीफ यह आपके अब जब आप खेती करेंगे सीजन आए उसके बाद क्या होता है कि stable burning में क्या है सपोस करी है धान है धान की जब उससे जब काटा जाता है मशीन से तो यह रहा आपका सर्फेस ठीक है इसी पी होगे हुए इस तरीके से बड़े बड़े यह है धान और यहां पर क्या लगा हुआ है पैड़ी अब समझे लिए पैड़ी लगा हुआ है इस पर तो यह जब काटते है यह इस सोचते है जला दो अब जब जलाते है ना तो इसकारन बहुत ज्यादा इर पॉलिशन होता है इसकोई बुलता है इस बुलता है stable burning यह जो बच जाता है उसके बाद से बुलता है स्टबल वर्न बागी ठीक एंड फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स का भी यूज होता है इन एग्रिकल्चर कें रिलीज अमोनिया उसे अमोनिया रिलीज होता है अगें उस अमोनिया से फिर से जो है पॉलुशन बढ़ेगा कि अग्व दो लाइफ्स टाक फार्मिंग इस वन अफ दव मेजर कंट्रिब्यूटर तु मित्हेन इमिशन यह प्रिल्यम्स में कोड किया हुआ स्टेट्मेंट अस्य दिए कि प्रिलिम्स में उच्छा हुआ है यह Pocket हो जाते है लाइट। कि यह अगता है कि मेजर कुछिक्श होता है तो मेंजर कंट्रिभिटर कितना है क्या है को मेंसे की दिश्न में बताइए गुगल करिए कितना ४क लेका कंट्रिभिट करता हमें कमेंट मेड़ अगये ठीक है चलिए अब बाकी से वही है कि इंपक्ट क्या-क्या होगा जुम्हें आपको बोली दिया एड़र्स हेल्थ कंडिशन होगी सब हर किसी पर इंपक्ट पड़ेगा जैसे जैसे मैं बोले ना जिसको अस्थमा है रेस्पेटरी इंफेक्शन है या फिर हाट डिजेज तो वह होगा तो उनका रिस्क और ज्यादा बढ़ जाए रहा है तो उनका जो है काफी ज्यादा बढ़ जाए रहा है अगेन वही ग्लोबल वार्मिंग की चांसे बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे ठीक है तो यह all those things यह में तो मेंस के perspective पर जादा important हो जाता है लेकिन हाँ यह सब points भी पता होने चाहिए जिसे में आपको पता है methane जो है प्रिलिम्स में already quote करके पूछा हुआ है उस तरीकी से जहां important होता है वह भी आपको underline करके एक जगे note कर लेगा ठीक है चलिए आगे चलते हैं अब आगे अगर बात की जाए इंप्रूव करने के लिए क्या क्या किया जा रहा है खराब तो हो गया सो हो गया अब सो ठीक भी करना है तो इसके लिए यह सीधे प्रिलिम्स में question पूछ दिया जाए यह दखिए monitoring को सफर क्या है अब हमें फर्खा गया यह आपको यह आपर याद रखना है कि वाज launch to noon the year quality of overall city pollution city pollution और quality जो है यहां से आपको पता चल जाए ऑगा सफर उससे related है ठीक है आपकी air quality से related यह यह याद रखना है अब National Clean Air Program NCAP जो है वो रेदक्शन अपटू 40% की कोशिश से वहाप है एर पॉल्यूशन में एचिव्मेंट ऑफ नेशनल एम्पेंट क्वाइलिटी स्टेंडर्ड ऑफ पी एम 10 कॉंसेंट्रेशन बाइ पच्छीश भीस तो पच्छीश भीस तक जो है स्टबल क्या होता है उसको जो बर्ण करते है तो सुप्रीम कोटे डायट किया है पंजाब हर्याना उत्ता प्रदेश राजस्थान और देली को तो इस टॉप इस्टबल बर्निंग इंमेडियेटली विच इस कुंसीडर्ड अमेजर काॉज ऑफ एर पॉलुशन इन देली देल थोड़ा बहुत देख सकते है फायर्स जो है कम हुए है पंजाब में पहले 49,900 था अभी 36,600 है इस्टिल यह बहुत ज्यादा होता है अभी भी बहुत ज़्यादा सुधार की जरूरत है ज़र 83,300 से तर से 36,300 तक आया है कम यह तो आ रही है लेकिन उस रेट से जो सोचा गय अभी भी नहीं हो पा रहा है अब इस्टबल वर्णिंग क्या इस प्रोसेस ऑफ सेटिंग ओन फायर्स इस्टॉब इस्टॉब इस्टॉबल्स अगेन जो मैंना बता है अधान के नीचे जो काटके जो बच जाता है उससे जला दिया जाता है ठीक है लाइक पैड़ी वीटि कहां से आ रहा है और क्या रहा है अगर आप उसे सुन रहे हैं समझ रहे हैं तो बाकि जब एक बार उसे पीडिएफ के लिए आप टेडिग्राम चैनल जोइन करी सकते हो आपको यह मिल जाएगा पूरी-पूरी मैग्जेंग तो वहाँ पर आप एक बार गो थू उसको कर ल अब फार्मर्स क्यों करते हैं नॉर्मल सी बात है सबसे पहले जलाना आसान होता है ठीक है अब उसका पूरा पकटवाईएगा तो पैसा एक्स्ट्रा लगेगा जड़से अगर उससे हटवाना है तो मेन हो गया आपका फाइनेशल कंस्ट्रेंट ठीक है और उतना पैसा दो से दो से टीन विक का टाइम होता है अब अगर उसको यह सोचे है कि यारब पूरा जड़से कटवाना है लगवाद तो इसे में लग गया है तो यह ताइम बहुत कम बचे गाए उनके पस एक यह रीजन हो जाता है ठीक है तो मियन यह एक यह भी रीजन है कि टू-टू- अब हर्याना और इसा में जो बड़े बड़े फार्म्स होते हैं वहां से जड़ से हटाना है तो उसके लिए तो लेबर कम है खर्चा बहुत ज़्यादा हो जाए रहा है तो लाइक देट इंपेक्ट ऑफ इस्टबल बड़निंग इससे क्या होता है हारफुल गैसे लाइक कारवन मोनो ऑक्साइड मेथेन पॉलिसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रो कारवंस एंड वॉलिटाइल और गेनिक कंपाउंट्स यह सब जो है यहां पर होते हैं ठीक है अब यह देखिए इस्टबल बड़निंग से क्या क्या निकलता है एक टन में से तीन केजी पर्टिकुलेट्स निकल गया है साट केजी करवन मोनोक्साइड निकल गया है डायोक्साइड तो चॉदावस व्यूट सव केजी एराउंड टू केजी एश और टू केजी सेलफर इसके बाद वह बात की जाए कि सीड से रिलेटेड हूं देखते हैं अब जो एक लाउड सीडिंग की बात की जा रही है क्लाउड सीडिंग क्या होता थी क्लाउड सीडिंग कुछ नहीं है मान लीजिए एक एरिया है यहां उसके उपर क्लाउड बंढ रहा है बड़ बारिश नहीं होने वाली है यहां पर इंसान क्या करें रॉकेट या किसी के थूरू यहां पर सीड करें कुछ केमिकल्स डालें ज अब माली जी अगर यहां पर बहुत ज्यादा पर्टिकुलर से PM 2.5 PM 10 तो पॉलिशन बहुत ज्यादा है अब अगर ऐसे टाइम में यहां पर बारिश हो गई दिली में तो इस सारे जो सेटल हो जाएंगे जमीन पर उससे क्या हो एर क्वारिटी अच्छे होगी तो वही कहा जारा कि अगर बारिश करवा दी जाएंगे जिसी करण कहीं न कर बहुत अलग इसके इशूज भी होते हैं जो प्रेसिपिटेशन जो बारिश है वह कहीं असानों कि बहुत ज्यादा होने लग गए इस एरिया में बाक क्योंकि जिस तरीके से यह मौशे लेके जा रहा था खहीं और आपने पहले बारिश करवा दी तो इसका भी इंपेक्ट पड़ेगा कि ना हम कहीं ना कर जो नैचुरल साइकिल है उसको ब्रेक कर रहे है कि इसमें कीया के जाता है कुछ डाल दिये क Bilk фин तो तकि टाला जा रहे है वहार था कि पर इसके बारिश हो है कि सिल्वर इवन आयोड़ाई डीन और ground based generator तो यह silver iodide डाला जाता है ठीक है अब इस silver iodide particle क्या करता है reach the targeted cloud यह हाँ पहुचता है it's in the formation of ice crystal और फिर वो ice crystal बनने में उसके formation में यह help करता है now too heavy to remain in the air the ice crystal then fall often melting on their way down to form red means क्या होता है कि यहाँ पर आइस क्यूब्स के तरह हो जाते crystal के तरह हो जाते है यह नीचे गिरते गिरते जो है वो फिर से आपका क्या करते है यह इसका प्रॉपर यह ले ले लेते हैं के droplets के तरह पिघल के बाद में तो यह जो है इस तरीके से जो process हो रहा है with cloud sitting ठीक है वो हो गया पर cloud sitting जिसमें कि to initiate cloud sitting clouds are injected with salt cloud में inject किया जाता है कि यह जो है यह जो चीज़े है ना यह inject ही तो की जा रही है with salt such as silver iodide potassium iodide sodium chloride और dry ice ठीक है तो यह चीज़े जो होती है यह initiate करके रखता है इसके बाद अगर देखा जाए तो जो cloud type है not all clouds are suitable for seeding cloud should be deep enough and has a suitable temperature minus 10-12 degrees celsius उससे में इतना जो है होना चाहिए जब यह कर रहे है seeding minus 10-12 degrees celsius clouds should cover at least 50% of the target area अब मान लिजे दिल्ली के इतना अरिया में बारिश करनी है ठीक है ऐसे बारिश करनी है तो इतना जो एरिया है यह 60% अगर कवर कर रहा है तो ठीक है थी more at least 50% जो एरिया cover करना चाहिए इसके बाद cloud seeding trend to be the less effective when relative humidity is less than 75% जब relative humidity 75% से काम होगा तो उस समय काफी less effective होगा करेगा प्रिलिम्स का सिर्य कोश्य बन सकता है कि एगर ऐसा हुआ तो कि ज्यादा effective हो गया कम effective होगा इसका temperature की बात की जाए तो cloud should be cold enough to contain super cold liquid water ठीक है तो जो cloud है वो इतना हमेंसा cold होना चाहिए कि वो contain कर सके super cold liquid water okay ठीक है चलिए अब दिखाज़े application of artificial range using cloud seeding वही मैं बोला pollution कम होगा जहां पर drought है सुखा पड़ा होगा है वहां पर अगरा बारिश करवादी जैसे राजथन और सबेरिया में तो जो arid reason है वो arid reason नहीं आएगा इस तरीके से बहुत फायदे हैं इसके क्लाउट शिटिंग के क्या क्या साइट इफेक्ट से हो भी हम देख लेते हैं जो क्लाउट शिटिंग it can harm plants, animals, people and even the environment फिर किसी भी चीज़ के लिए इस अच्छा है नहीं तो हम सोचे कि चलो या बार-बार करके हम कुछ अच्छा कर रहे हैं, air pollution कम कर रहे हैं या फिर desertification कम कर रहे हैं बट उसका consequences भी बहुत खराब है जिसे दिखा जाए जब हम silver iodide इसमें यूज करते हैं तो यह material है जो कि कैसे change में यूज होता है कि cloud shedding जिसे उपर आपको मैंने दिखाया है यहाँ ठीक है यह जो है यह जो material जो जा रहा है यह है आपका silver iodide तो यह can be toxic to aquatic life अब इसे aquatic life में जो भी fish है और बाकी भी aquatic life है उनके लिए काफी toxic है तो उनकी बिडेथ हो सकती है फिर जो biodiversities है वो भी कम होगी तो overall इसके implications भी जो है काफी ज़यता है abnormal weather pattern अब सही बात है अब जहाँ पे cloud जा रहा था जहाँ बारी शोनी थी वहाँ पे आपने होने नहीं दी पहले करवा ली तो इससे क्या होगा abnormal changes आजाएंगे ठीक है इसके बाद अगर देखा जाए तो high cost अगेन आपको वहाँ पे sky पे ले जाना है चाहिए आप helicopter से ले जाए याप airplane से ले जाए आप किसी से भी ले जाए तो इसके लिए cost भी जादा लगेगा logistic preparation करनी पड़ेगी बार-बार कि कैसे जाएगा क्या होगा इसका ethical and legal challenges भी है like related to water rights and environmental impact environmental impact तो है water rights बै कहीं और का पानी आप कहीं और दे रहे हो अब यह नहीं बोल सकते हैं कि समुंदर में पानी जाने वाला था अगर दिल्ली के ऊपर आपको बढ़साथ करनी है इस for example यहां नहीं होता तो UP में होता कहीं आसपास होता दिमाचल होता वह बारिश अब यह नहीं बोल सकते हैं कि और अरेबियंस यह गिरने वाला था तो हमने हापे लिया आया वहापे तो वेस्टी होने वाला था समझ लें बात को तो यह चीज़े हो जाती है ठीक है तो यह इस तरीके से हमें यह मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है और प्रिलि यहाँ पर जो है Climate Change and Children, UNICEF जो है United Nations Children's Fund Release Children Displaced in Changing Climate, अब Climate भी जो चेंजेज आ रहे है तो सिकरान का फिर दिस्प्लेसमेंट हो रहा है बच्चों का इधर से उधर हो रहा है तो Children's Climate Risk Index Supplement तो अब यह किसी ने किया UNICEF, यह आपको याद रखना है, सीधे हापर Prelims में पूछाया सेकता है अब यहापर जो तीन कंट्री है, जिस पे सबसे अदा weather-related event के कारणी यह चेंज़ इस displacement हुआ है, जिसमें की Philippines, India and China यही पे almost 23 million, 1 million में 10 लाक होता है, it means 2.3 करोड के आसपास बच्चे दर सुपर डिस्प्लेस हुआ है, clear, total displacement जिसे के स्टॉर्म के कारणी 69.7 है, तो 21.2 जो है बच्चे है, तो इस तरीके से आपर प्रोपर बताया गया है, 134 million displacement है, जिसमें 43 million बच्चों पे इंपक्ट पढ़ा जिसमें 43 million बच्च में इंडिया की, तो इंडिया आपका चाइन और फिलिपिन स्केल, ठीक है, तो यह इंडेक्स जो है, आपका 16-21 के बीच में रिलेस हुआ है, अब climate change और children की जब बात की जाती है, तो जिदि चिंडरेल पे इसलिए भी focus किया जाता है, उनका क्या होता है पानी खराब पर death, mortality बढ़ जाती है, under fire, nutrition सहीं नहीं मिलता है, उसके करण के बाता है, education सहीं नहीं मिल पाता है, climate के कारण, adverse climate रहे हैं, तो आपके कैसे आपाए, mental health उनका degrade हो जाता है, अगर मान लेजी, आप और हम सब अगर एज में आके, कि जो इंपर graduation complete कर ली है, या हो जितना बच्चों पर पढ़ता है, इसलिए बच्चों पर और जादा special ध्यान दिया जाता है, तो इसलिए UNICEF ने उनके इसमें, ये सारे चीज़े जो है, आप निकाले है, कि mental health पर उनके जादा फर्क पढ़ता है, जेंडर स्वागेरा भी जो है, कि उन पर भी काफी ये प और जो heat waves है, lasting longer than 30 days, तो तीस दिन से जादा heat wave रह जाती है, तो वहाँ पर impact पड़ता है, इस तरीके से अब statement आये, तो हाँ ठीक है, हो सकता है, आपको इस तरीके से रिडियर रहना है, अब green buildings के बारे में देख लिए था है, तो green buildings क्या होती है, ये सबसे परए news में क्यों ह में यहाँ पर Indian Green Building Council, यहाँ पर यह मिले थे, इनकी meeting भी थे, अब green building actually क्या है, usually refers to the use of environmental friendly construction material, ठीक है, environmental friendly, जो कम से कम impact करें, environmental friendly हो, जो process इस तरीके ला यूज़ करें, operation maintenance जो भी हम करें, सब कुछ environmental friendly हो, ठीक है, अब IGBC जो है, ये consideration of Indian industry in 2001 में, ये establish किया गया, इसका काम क्या है, कि ये India's Premier Certification Body for Green Building, मतलब एक building को बोल देता कि ये green building है, कि certificate देक है, which actively promote green building concept in India, तो अच्छी बात है, अब हम इस पर नहीं जाएंगे, कि कितने हम ढग से हो रही है, नहीं हो रही है, नहीं हो रही है, चीज़ है, बठाग से हो रही है, बठ initiative तो लिया हुआ है, इसके अब आदेखा जाए, ग्लोबल green building material जो है, वो अभी 422 billion dollar है, वो 951 billion dollar के असपस 2030 तक हो जाने वाला है, ठीक है, तो आने वाले 7 सालों में, it is around more than double, तो इसकी मांग जो है काफी जादा पढ़ने वाली है, जैसे कि अब समझे ना, crackers जो हम फोड़त इस तरीके से में यूज करते हैं, मुर्ति पूजन के समझे, तो आचल, eco-friendly, आ गया ला, eco-friendly गनेशा, eco-friendly दुर्गाजी की प्रतीमा, तो यह जो है eco-friendly, इससे क्या होता है, इन्वार्मेंटल में कम इंपेक्ट पढ़ता है, इस में सबसे अच्छी चीजी हो जाती है, कि अगर आप धार्विक भी हैं, तो आपको जिसे भी constitution में बोलते हैं, कि it should be amended, तो यहाँ भी यह चीजी है, कि हाँ, अगर यह चीजी बहतर के लिए, इन्वार्मेंट को safe रख रही है, तो हम eco-friendly की तरफ चले जाएंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है, अगर माली जीए जलाने से, लपीडी जलाने से, जर्वा, death होती है, तो जब लपीडी जलाने से के बाद ही, उनको मुक्ष की प्राप्ती होती है, या फिर, after death को किसी को दफणाया जाता है, किसी को यह किया जाता है, अब यहाँ पर क्या हो गया है, 25,000 मोल्ट के आसपास क जटके है उसके तुरू, उसके हीट के तुरू जो है बॉडी का भस्म कर दिया है तो ये बहुत बड़ी बात है आपने तो अपना डिथ का रिच्वली चेंज कर दिया क्यों? क्योंकि ये इन्वार्मेंट की हित्मित तो जो भी जटके बोला जाता है ना कि Hindu इतने इतने पूराने टाइम से कैसे चल रहा है कि भी ही पिए अप सामने अमेंड्मेंटा देख सकता है कि इतने तेजी से अमेंड कर दिया जाता है कि आपको क्या संस्क्रिति भी बची रहे और इंपक्ट जो है और उन्पड का वी कि हाई इनिशल कंस्ट्रक्शन कोस्ट है अभिस यह बात है कि अभी जो भी चीजे रहेंगी आप पर ग्रीन बिल्डिंग में जो भी कंस्ट्रक्शन के लिए लगे उसे कोस्ट तो ज्यादा ही होगी तब ही तो वाणा कन्वेशनल तरीका ही सब यूज कर रहे है ना वही यू सब्सक्राइब कर देखा जा तो नैशनल एफिसेंट कोकिंग प्रोग्राम नेशनल एफिसेंट कोकिंग प्रोग्राम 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 एफिसेंट कोकिंग अब दिमाग में रखना है यह एम कैस का emphasizing on the importance and urgency of energy efficient fan अब दिए energy efficient fan क्या है हड़ चीज की ज़रुरत है तो उसी तरीके से बल्व आजकल हम देखते है ना पहले किसे 100 watt के बल्व रहते थे आजकल 9 watt का 18 watt के बल्व कितना ज्याद़ लाइट कर देदा है ठीक है तो हम क्या कर रहे है अब दिख रहे होंगे 2 star 3 star 4 star अब AC लेने जाए या फ्रीज लेने जाए हर जगे वो चीज लिखी हुए होती है तो इटमिस जो generation of electricity है इंडिया में वो काफी तेजी से बढ़ा है solar से लेके सब कुछ है ठीक है इंडिया जो है अब पिछले 10 सालों में net exporter हो गया है electricity का हम जो है नेपाल बांगलादेशी सब जो country है इन्वे environment तो नई industry आना चाती है कि यहां पे electricity का issue नहीं है road अच्छा है साधरमाला concept है ठीक है अब आगे जाके जो है यहां पर freight के जो cost है वो भी कम हो जाएगी कोई तीसरी line railway में बन रही है तो यह सब चीज़े बहार की company देखती है पोर्ट्स पे क्या कवर्क कर रहे है ठीक है पोर्ट्स पे किस तरीके का वर्क चल रहा है आपर वो company देखती है उसके बाद बोलती नहीं चलो चलो future अच्छा है इंडिया में आज मैं अगर प्लांट लगाना चलो करूँगा और 2-3 साल में अगर वो active भी हुआ वो चलो कोई बड़ा machinery plant है सम्तिक तुब तक देखें इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना और robust हो चुका हो तो यह सब चीज़े बहुत जादा देखी जाती है तो बहुत सारी चीज़े जो होती है जोड़ी होती है इंटर्लिंग और हम उस एकोनॉमी का हिस्सा होती है लेकिन हमें लगता है कि we are unemployed or we are something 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 तो यह सब हमें नहीं सोचना है या कुछ लोगों का यह मित होता है कि only the person who is earning and giving tax to the government जो direct tax होता है वो ही बस tax दे रहा है बट actually एक beggar जो एक भीख मांग के भी जिन्दगी जी रहा है वो भी अगर कल होगे बिस्किट खरीदने जाएगा तो क्या वो tax नहीं दे रहा है उस पर भी tax लगा हुआ हो ठीक है कई वो दूद का packet खरीद रहा है तो क्या उस पर tax नहीं जो चाहे किसी के तो इनफेक्ट छोटा सा बच्चा भी जो होगा वई कपड़े खरीदते हो उसमें भी tax लगेगा ठीक है अगर कोई अगर आमूल दूद पी रहा है या कुछ और पी रहा है तो उन वो भी तो हर जगे tax हर कोई दे रहा है तो किसी कोई छोटा नहीं सोचना है और कोई अगर माल लीजे जैसे कि मैं इकम आ रहा हूं मैं इंकम tax भर रहा हूं माल लीजे तो मैं चोड़ा करे करूँ कि I am the you know tax giver or something something नहीं गलत है हर कोई tax दे रहा है इस दे से तो हर कोई बढ़ा हो ठीक है अपने capacity के साब से direct नहीं दे रहा है तो indirect तो दे ही रहा है त अब इसे इसके फाइदे भी बहुत सारे है यह जो है focus का चीज पर कर रहा है non solar electricity based induction गूगल अब इसमें क्या होता है अब देखते हो कि induction अगरा जो हम यूज कर रहा है वह काफी जादा मिनिस्ट्रियों power बोल रहा है कि अब यूज कर हो कि हमने पास electricity के मतनी कमी भी नहीं है इसका फाइदा ही ओजाता है कि सब्समें org सकते हैं؟ पूँगी हो सकते हैंं आपने जय एलेक्टिशिटी इजञेरेशन किया व्यारोड से किया आपने पाउडरो fed Tech ज़रूरीड तो पुनि आप सारहानी से पसम्राइब करना है तो 30% की कमी है, तो induction सस्ता पढ़ जाता है, ठीक है, induction ये देखिए, cost advantage ही, जो मैं पताता हूँ, तो यही सही data रहता है, economic saving है, और वैसे लिए फर्क नहीं पढ़ता नहीं, अब चावल आप किस पर बना रहे हो, induction पर बनाओ या, gas पर बनाओ, अब जहां पर जरूरत है कि चापाती में भाई, अब तुमको खुलाना है रोटी, तो तुम इस पर बना लो, इसंट इट, वाँ जहां पर जरूरत नहीं है, तो वहां तो कोई लोटकी भी बात नहीं है, वहां पर आप induction आराम से यूज़ कर सकते हैं, वह ही आप बैलेंस करके आप दोनों अपना ही यूज़ करें, ठीक है, इससे और और गेनिक फार्मिक के बात की जाए, तो यह जो है लॉंच हुआ है, अब ब्रैंड नेम भारत और गेनिक्स, अब यह बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जादा है, अब इस पे तो डबल, ट्रिपल, इस्टार मारी है, यह पुछा जा सकता है, क्यों हो, तो कि इस्टैब्लिश ही हुआ है 2023 में, अगेन, अभी इसी साल इस्टैब्लिश हुआ है, कि तरह इंपॉर्ट हो गया, निया, युदि, मुल्टि इस्टेट कोपरेटिफ सोसाइटी, अंडर क्या है, मुल्टि स्टेट कोपरेटिफ सोसाइटी एक 2022, तो ये स्टैब्लिश कब होँआ, ये पूची देगा कि 1995 में स्टैब्लिश हुआ, अपको पता ही निया, अंडर इस Act 2002 हुआ है, ठीक है तो एक साही है एक गलत है इसी पे दो statement बन गए हो गया अब प्रिलिम सा खुशिल अब इसके aim के बारे आप पूछ लेकि तो provide a platform to all the farmers doing natural farming across the country and to make arrangement for the marketing of their product सही बात है सिफ यह नहीं है कि इनको natural farming जो है पूरी country में उसके प्लेटफॉर्म देना है और साथ मार्केटिंग भी कर पाये हो यह जो हमारा प्रोड़क्ट है और अगर आप सहर में है अभी आप डोटिस करिए अगर आप जैसे की देली में आपको यह अगर एक ओनलाइन प् जो नॉर्मल गोभी होगी होगी पचास रुपए के लो तो अब आप पर है अब क्या ले और गनी थोड़ा costly तो है लेकि पहली बात पता तो चले है कि certified है कि वह सब certified रहता है ठीक है क्योंकि वह सब बेच रहे तो ऐसे नहीं बेच सकते ना कुछ भी टैग लगा कर तो प्र बाघवं कि प्रोड़क्त है वर्डल बाजट अब यह वैरिए इंपौर्टेट कौन कौन से भारत और अगिनिक के अंदर आये तो चना डाल सुगर राजमा बासमती राईस सोना मसूरी राईस तो दो तरीखे के राईस ही आजाए चना डाल है तूर दाल है सूगर राजम यह भारत और्गेनिक्स के अंदर में है अभी भारत और्गेनिक्स में मैं कोई और नाम डालता हूँ ठीक है और कुछ और डालता हूँ तो क्या वो है नहीं है यह छे याद रखना है ठीक है concept of organic under one root concept क्या है that is a network of retail outlet for all organic products started through NCOL was also launched तो अब यह जो है ना organic under one root सही बात है कि अब एक ही जाएगी सब कुछ हो जाए अब यह वर्णा परिशान हो जाते है certificate कहीं से लोग बाकी चीजें कहीं से करो ठीक है export, import तो बहुत सारी तिकते हो जाती है कि कैसे क्या organize होगा सब कुछ एक रूफ के अंदर कि एक ही रहे और वो सब कुछ उस्तारी किसस के लिए वर्क कर दे अब यह बहुत इपॉर्टेंट हो जाता है इस पर सीधे प्रिक्लिम सा कॉशन कोट हो जाएगा कि इंडिया is the largest number of organic farmers अब लगे अगर है क्या organic इंडिया में सब से है तो सुचने वाली बात है 44.3 lakh है जो कि economic survey में है तो economic survey में हम complete करेंगे ठीक है दूसरा 59.1 lakh hectare जो है वो organic farming के अंडर ठीक है इंडिया rank 6th in the certified area globally अभी बात यह certified area area के बात की जा रही है the number है the area है benefits क्या है environment के लिए prohibits use of harmful pesticides अभी pesticide वागे रायोजनी करते हैं ठीक है तो soil healthy होती है mitigate climate change through carbon ये भी जो है काफी ज़्यादव कम हो जाता है reduce erosion erosion कम होता है ठीक है cleaner water stimulates biodiversity and microorganism ethical pasture based system तो काफी ethically यहाँ पर चीज़े जो है होती है तो ये environment के लिए इतने फायदे हो गए दूसरा farmer को क्या फायदा है input cost देखिए कोई भी छोटे छोटे कास्पर small or marginal farmer सबसे बड़ा headache तो यह ही है कि सुरू में input cost इतना मेंगा fertilizer लाओ ठीक है अब महनत कर पता चल लाएगी पस घर में खाने लाएग हुगा है तो इससे क्या होगा attract more customers input cost का में more resilient to extreme weather events extreme weather events में भी यह है वहाँ पर क्या होता है बड़ा अग्दम Johnson baby powder की तरह यह बच्चे होता है मतलब इस तरीके से जो farming अभी हो रही है हलका सा पानी जादा हुआ तो खराब हो जाता है बड़ इसमें क्या है organic farming में बड़ चल रहा है ठीक है कोई दिखकत रही consumers के लिए क्लिए क्या है healthier highly nutritious quality का मिल जाएगा हमारे लिए भी अच्छा वना सरीर में यूरिया हो रही है सब तो हमें डारेक्ट ले रहे है किड्मी कितनी जादा से लोगों खराब है इसके पीछे भी बहुत बड़ा रिजन अब organic versus natural farming दोनों एक तरीके से सेम लगती है कि organic और natural सेम होगी वो यहाँ पे लिखा हुआ है लेकि इसमें कुछ डिफरेंस होता है डिफरेंस कहा है कि permits use of off-farm organic and biological input like compost, vermicompost etc यहाँ पे compost, vermicompost जो है यूज करने जाता है अब यह क्या है compost, vermicompost मान लिजे केला था, सबजीया थी बहुत सारी चीज़े थी है ऐसे ठीक है मतलब काफी अच्छा है फिर वो मिट्टी को जो है compost को जिसके अंदर ये सत्थे वो आप उसको जड में डालोगे किसी पेड के असपास तो उसे क्या होगा जाधा अच्छे तरीके से productivity आएगी ठीक है येल्ड अच्छे होगे तो वो है compost, vermicompost मतलब इस तरीके से organic जो भी compound ये आप डाल दिये मिट्टी में और वो एक ये इस तरीके से आपकी पास आजाए है इसके बाद नेच्छेल में इस तरीके जा कोई external input नहीं होता है ठीक है तो यहाँ कुछ ही नहीं बला है केली के चिलका ये सब जो भी extra पड़ा हुआ है वो आपने डाल दिया सडा उसी में और बाद में उसी मिट्टी को जहाँ पर आपनी सब डाला हुआ था हाई amount को उसको उठा के पेड़ के जड़े में डाल रहा है तो यह ये compost, vermicompost open for micronutrition correction through use of minerals अब माली जी ये माइक्रो कई कमी है potassium की phosphorus की तो वो थोड़ा बस minerals यहांके कमी है तो correct किया जा सकता है ठीक, it's around है यहाँ पर natural farming में नहीं कुछ है नहीं तो नहीं ठीक है कि भी हम बाहर कुछ जा लेंगे ही नहीं हमको को कोई बाहर, बाहर कुछ है नहीं कुछ है बस सीधे plug करना है और चलने ले बस ऐसे चलने दो natural farming जो अपने आप चीज़े हो रही है वो सब भी natural farming पहाँ जाता है इसके बाद देखा जाए कि जिसे अब समझ जी ना तुलसी जी का जो पेड़ होता है जहां पर एक बार हो गया तो आस पास भी बहुत सारे पनफ जाते हो तो natural farming हो गया आप रे सीड वो क्या किया है बस जबीन पैसे चीट दिये ठीक है और बाद में वहाँ से तुलसी जी का पौदा निकल रहा है यह आपका natural farming है ठीक है और गेनिक में है प्रॉपर आप चाहे वो गोबर यूज करें चाहे आप वर्मी कंपोस्ट या फ्रीकंपोस्ट यूज करें तो वो सब चीज़े होगी है यह आपको यह चीज दिमाग में रखना है तो major challenges for organic farming sector अब इसमें भी क्या है अगेन high input cost and low yield yield जो है सुरू में इसकी कम है क्योंकि ट्रांजेशन कर रहे हैं कर्मेंशनल से organic में तो अभी जमीन भी जो है उतनी जाता उसको adapt नहीं की हो आदत पड़ी नहीं फर्टिलाइजर डालेंगे यह डालेंगे वो डालें है कि नहीं अभी एकदम से आप खा रहे हो डेली चाओमी और डेली ड्योडिल्स और यह सब और एकदम से बोल दिया जाए कि अब बढ़िया जो है घर का अच्छा खाना खाया जाएगा रूटी सबजी और यह सब तो यार टाइम लगता है ठीक है यह अभी तक समोसे खाके जी रहे थे और अभी तो यह करना है तो वस वैसे आप समझी हर जगे वह एक टाइम लगता है चीज़े इसके बाद इनफे सप्लाइचेन अभी सप्लाइचेन भी उतनी नहीं है अब एकदम से बहुत जादा प्रोड़क्शन कर भी लो तो यहर कहां कहां जाए नहीं जाए बंदा पता एक ही दे किसे होता है हॉल मार्क एक चीज़ का एक मार्क है या फिर जो भी अलग अलग मार्क रहते है तो वैसे एक यह इसका भी रहे कि और गैनिक है इसका एक ही जग से सटिफाईग अलग-अलग मल्टीबल सटिफिकेशन से नहीं और प्रोसेस कॉश्टली देवलप्मेंट अथरिटी ठीक है यह करती है अंडर बिनिस्ट्री अफ कॉमर्च एंड इंडस्ट्री तो यह जो ऑर्गेनिक स्टिफिकेशन रिजाइम है उसके बात की जा रहे है यह एक इंपोर्टेंट है जैविग भारत लोगों जैविग भारत लोगों कैसी के लिए यह फसाल ने किया हुआ है food safety and standards authority of India has introduced the logo to communicate the adherence of the national organic standards जो भी national organic standards है उसको adhere कर रहा है ठीक है उसको मान रहा है चल रहा है उसे हिसाब से तो फिर उसको logo दे दिया जाता है जिससे मान लीजिए आप कहीं रॉड लेने जा रहे है रॉड लेने की घर बनाना है आप लिखा रहे है आए एसाइ इंडियान standard के हिसाब से आपको भरोसा हो जाता है क्योंकि इसलिए standard माना हो ठीक है तो से मगर वहाँ पर लोगों लगा दिया जैविग भारत लोगों थो का 5000 hectare हो और हर साल एक 1000 hectare बढ़ाएंगे यह कुशिल बन जाता है कि किसने बोला है 5000 hectare और लोगों के बारे पर तो किरला है सिक्किम जो है world's first 100% organic estate बहुत बड़ी बात होती है पहला estate है जिसमें 100% organic है पूरा area यह organic ठीक है बाकी तो इसमें उनको भी दिक्कत क्या हो गई ब पहला होगे कि वो नहीं खरित पार तो वो बोलते हैं बाई कई से बाहरावाले आके हमारे पास और अर्गेनिक देदो 20 रुपे का प्रिंजल देदो हमको कहां भी 80 रुपे का खाएंगे बड़े बड़े जगे है दिल्ली विल्ली और इस सब कोल कारता जा पैसे वाले जात शरक् Tube के इसे fluctuation होने भी बंग हो जाएंगे है अब आती क्लाइमेट ड क्लाइमेट ऐक्विलिटी के अगर बात के जाया क्या है शरक्स काकह ऑग्रिवल ओक्तेवार्व girा लोग हतना उनने 16 15% carbon का क्या है emission किया है global carbon, 1% अबादी, ठीक है, अगर हम बोले 800 crore अबादी है, तो उसका 1% कित्ता होगे, 8 crore, 8 crore लोग जो है 16% global carbon emission कर रहा है, which is equivalent to poorest 66% of humanity, अब 66% कित्ता होगे 800 crore का ही अबाली जीए, ठीक है, 400 crore तो होगे 50%, मतलब एराउंड 500 करोड लोगों का सिर्फ ये 8 करोड लोग 8 करोड लोग इमिट कर रहा है जितना 500 करोड लोग मिलके भी नहीं कर रहा है तो इसके करण के बहुत सारी दिक्कति हो रही है और सिर्फ बिचारे वो तिना नहीं जल रहे हैं पॉलुशन नहीं कर रहे हैं कुछ नहीं कर रहे हैं लेकिन अब इससे करण क्या हो रहा है कि जो एक परसेंट लोग जो है न यह जितरा टार्गेट होना चाहिए 1.5 डिगरी ग्लोबल वर्मिंग के चीव करने का उसका 22 टाइमस ज्यादा उसे निमिट को प्रीच कर रहे है नौ कैन यू गैस मतलब इनमें यह वो लोग भी होगी जो बैटके मिटिंग कर तो कि आते है प्लेन से मिलने हैं हड जगे ठीक है तब ही तो इस बार कितना अच्छ की जो गौर्मेंट है इडिया उने लाइफ का कॉंसेपट यह अपनी लाइफस्टाइल फॉर इंवर्मेंट पही अपनी लाइफस्टाइल भी ऐसे करो आओगे विदम गाड़ी से हमेसा घीटा भी चलाना है और अई सब कर नहीं तो कैसे काम चले तो लाइफस्टाइल यह forward means में भी लिख सकते हैं क्यों जरूरी है इतना जाता इसलिए जरूरी है यह 1% लोग समझ जया तो कितनी बड़ी दिक्कत दूर हो जाए और सिर्फ इतना नहीं है न सर इसके कारण जो यह super rich लोग इतना emission कर रहे है उसके कारण जो extra स्ट्रोक आते हैं जो यह सब होता है वही तो एक डिग्री आधे डिग्री इसी का तो डिफ्रेंस बहुत जाता है डिटी हो जाता है अब समझेगे ना जीरो डिग्री तक चीज़े आईस है लेकि 0.5 हुआ तो वह वाटर नहीं लगता पुर स्टेट ही चेंज होगे है कि नहीं तो वह लगता कि आधे डिग्री से क्या होगा 1.5 के बात कर रहा है बट यस दिस इस दब ब्लंडर जो यहां पे हो रहा है इसके बाद देखाज है अब जो एडप्शन गैप रिपोर्ट किसे रिलीस किया है UNEP, very important पूछ देंगे क्योंकि अब अब अडप्शन से रिलीट फिरी होगा तो इसमें अडप्शन में होता क्या है कि country की जो है vulnerability को कम करने की कोशिश की जाती है और उनको इस तरीके से कम करती कि impact को भी absorb कर सके उसकी ability उनमें इसलिए का आगे कि अगर कुछ सही नहीं भी हो रहा है तो इसको impact को absorb कर सके ठीक है और बाकी जो adoption financing gap जो है वो बढ़ते चले जा रहा है around 200 से 400 billion cash annually ठीक है चलिए तो बस यहां इत्तों को ज़्यादा है बस वह आपको याद रखना है कि किसने यह release किया है UNEP के बारे में थोड़ा से देख लेते है United Nations Environment Program है यह Leading Environmental Authority है United Nations System के ठीक है Found कभ होई है 1972 यह important है पूजी देते हैं कभी कभी chronology कभ क्या कॉन आया है तो यह आपको पता होना चाहिए UN Conference on the Human Environment mandate कहा है to find solution to triple planetary crisis अब इसमें इसका mandate यह कि हमें तीन चीज़ों पर ध्यान देना है triple planetary crisis अच्छा वर्ड है यह अप लेक्सिमोड को कोट कर सकते है वह क्या-क्या है climate change nature and biodiversity loss pollution and waste ठीक है यह तीन चीज़ जो है इसे triple planetary crisis कहा है UNEP India member है और कौन-कौन से report लाता है Emission Gas Report Global Environment Outlook यह भी जो है यह लाता है ठीक है अब Paris Agreement Synthesis Report है यह जो है आपका UNFCCC United Nations Framework on Climate Change तो इनने क्या-क्या release किया है nationally determined contribution under Paris Agreement Synthesis Report यह report जो है solar के पीछह है और सब कुछ पता है इंडिया जैसी country का करना है तो पुरे वल्ट के लिए जरूरी हो जाता है जाता है सबच रहे हैं तो यह तो क्या ही कर रहे है एफर्ट इतना डालने आप सोचने के बार यह वह वाली बात हो गई है हम सोच रहे हैं सोच रहे हैं पर सोच रहे हैं महनत नहीं कर दो तो यह यह जो दिख रहा है चाहिए रहते हैं कि 50% marks 55% 60 प्रेलिम से में निगेटिव में रहे हैं और हम निगेटिव बताने में भी शर्म आ रहे हैं चलिए यहां तो कम से कम यह बतातो रहें कि हमारा failure लोग तो अपने marks भी नहीं देखता हूं कमेंट सेक्षान में बताना पसंद करता कि आर क्या बताओं कि 0 आ रहे है माइनस दो आ रहे है आ रहे है तो आ रहे देखी न यह भी तो माइनस 45 करना था प्लस 8 हो गया पॉलुशन और बढ़े गया इननने तो सरम नहीं खाई न सिधे रिपोर्ट जनरेट कर देख इसके बाद State of climate service report अब अगें यह जो है World Metrological Organization ने रिडिस की है अगें याद करना prelims के लिए important अब जो financial gap जो है अब क्या हो रहा है ना कि दिखिए यह fourth biggest killer है air pollution ठीक है इंडिया में तब देखी रहे अब मैं Delhi में बैठके आपको air pollution पर ग्यान दे रहा हूं मतलब मन करता है कभी को भाग हो यहां से इसके बाद yet only 2% जो international climate finance commitment है वो इसके तरफ जाता है fourth largest है 100 crore की funding है इंके अपास असी 2 crore ही air pollution के लिए जा रहा है जादा जाना चाहिए वो इसी पे आर्टिकल है ठीक है जो World Metrological Organization इसके बारे में थोड़ा बहुत देख ले कि इंटर्गॉर्मेंटल और्गिनाजेशन और स्पेसिलाइट एजेंसी है 1950 में हुआ है 1975 के रहूंद था 1950 में हुआ है इसके objective है dedication to international cooperation and coordination on state and behavior of earth's atmosphere its interaction with the land and ocean the weather and climate it produces and the resulting distribution of water resources ठीक है climate, land, ocean अब इसने focus किया है इंडिया member है the report state and global climate air quality and climate bulletin तो यह जो है आपका World Metrological Organization करता है okay अब यह ice melt हो रही है West Africa में दुसी की बात चल रही है सब जो इरिया है आपे melt होना चलो हो गया ठीक है इसमें जो है आपका World Largest Solar Facility अगर हम इसके बात करें तो जो launch किया है अनूर अबुदावी UA is one of the world's largest stand alone एक तो वर्ड पढ़ना आपको stand alone एक one of the largest अपरेशनल सूलर प्लांट है इसे कैपसिटी इतनी है यह 1.2 जीगावट इंडिया में जो हाइस्ट कैपसिटी 2.25 जीगावट इंडिया में बहुत जाद है इसे क्या होता है इसे क्या होता है stand alone एक ही बड़ा सा एकम खड़ा है ओके और वो जो है 1.2 जीगावट के इसके बाद देखा जाए तो आपका रामा गुंडम फ्लोटिंग सोलर पीवी जो है उसमें की तिलंगाना इस इंडिया इस लीडिंग फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट तो यह है रामा गुंडम यह सीधे अभी प्रिलिम्स में बन सकता है यह कैचिस से इलेटेड है यह प्रोजेक्ट कोचिन एरपोर्ट जो है वर्ल्ड की फर्स्ट सोलर पावर पावर्ड एरपोर्ट है यह पता होना चाहिए क्योंकि ऐसे स्टेटमेंट होते हैं सीधे only one are correct only two are correct only फलाना correct बस होते हैं ठीक है इसके बाद इसके बाद इनिशेटिव और land degradation अब देखिए इंडिया भी कोशिश कर रहा है कि land degradation कम हो और जो 26 million hectare है उसको फिट से क्या करने कोशिश कर रहा है कि restore हो जाए ठीक है वाँ पर जो degrad हो चुका है वाँ पर already तो वो इस पर restoration पर work कर रहा है ऐस पर bond challenge pledge यह अच्छी चीज है इस इनिशेटिव से बहुत ज़लूरी ठीक है चलिए इसके बाद यहाँ पर जो है cyclone मिधिली अभी जो cyclone मिधिली है वो उसके बारे में बात होई कि cyclone storm मिधिली after crossing bangladesh coast तो यह किस साइट पर बयोफ बंगाल साइट पर ठीक है यह खाली बस इतना आपको याद रखेंग इसके बाद जो seismic और earthquake swarms है उसकी बात चलिए कि आइसलेंड में एरॉट 5500 small earthquake है तो यह जो swarms होते है जब इस earthquake आता है तो हमें यह तो पता चली जाता है कि कहां पर यह हो रहा है आपका क्या कहा जाता है कि किस तरीके से अर्थकोएक खाया तो हम बोलते है यह epic center है पर इसमें वह center पता नहीं चलता तो sequence of many earthquakes that occur in relative short period without a specific main shock तो यह पर वह चीज़ main shock पता नहीं चलता है कि आया कहां से थोड़ा बाद tremor वह होता ही रहता है बस इसलिए यहां पर काफी जादा आ रहा है यह जो है आप याद रख सकते हैं duties presence on mid-atlantic ridge mid-atlantic ridge के कारण असा है अब यह सीधर प्रिकलिम से कोट बनेगा हाँ हाँ ऐसा हो सकता है यह सब आपको बहुत अच्छे से पता होना चलिए आप कहेंगे दिसमें MCQ भी मैं अलग से खुदी create करके बना के आपको बढ़ावे ठीक है चलिए बाकी फिर मिलते है next session में तब तक के लिए जैन कि अजय खुदी के लड़ावे चुदी का प्रिक के लिए यह भी मैं राय कि यह को बाकी उना